तोरेने मैं उननानूं, उनना दे परिवारानूं, उनना दे रिष्ट्राइनूं। बहुत बहुत मुभारक बात दिनना बदाईयां दिननू। सारे मेरी सस्रिकाल हमेशकाल। आज खास करांगे हैं। आज इस सद्धादिता देशती राजनीति नूं कनमी देशा देनवाले। ते रोजगार दी, बिजली दी, पानी दी, स्कूलां दी, हस्तालां दी गलकार नवाले। नित पहलना मुद्ध है ही नी सी है, तर मुद्धे ना दी राजनीती चल दी सी। कि अर्विन केजरीवाल साथ कि तुसी आओ आके देखो कि में पंजाब देविच चिड़ा रंगला पंजाब बनाओंदा पासो बना लेया सी जदो सी कंपेइन कार दे सिये थे जगा जगा पेंड़ पेंड़ जान दे सी तांसी गरांटियां दे सी बिजली मुफ्त कर्म दी खेफतां दी बिजली दी और जड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर दी खास्त और तो सब तो बद रोजगार दी गरांटी देंदे सी आज बारांसो पांच जड़े नौजान मुंडे कोडियां पारती होए ने टोटल सतारांसो है क्योंकि बाकी चार जिलियां देविच कोड लग तां अरताली हजार तों उपर नौकरियां सरकारी होगी है और कोई भी तो अड़े चोंए कैदे उठके कि एक रुपईया भी रिश्वद्धा किसे दे लग गया होए जा किसे दिशपारिश पौनी पही होए जा मैं तां रह गया जर मेरे बपूनों मेले नी जानदा जा मं किसे मंत्री नौ जानदा तो बिलकुल जिस तरह किया कुछ एक्स्पीरियंस शेयर कर दें के नीट एंड क्लीन परती हुई है हुन मैं तो अड़े तो भी नीट एंड क्लीन देव टीदी उमीद करूंगा क्योंकि जदू असीत्वानु एत्थों बिना कोई शपारश जब पैसे लए पेज रहे हैं तो जो तुसी अपने कामते जाओंगे ओथे भी ना किसी शपारश जब इने किसे पैसे लए काम करने हैं तुसी ए मैं अमीद रखूंगा तो अड़े तो आज शोड़ा नवंबर आज शहीद करतार सिंग सराबदाजी दा शीदी देना उन्नी साल दी हुमर शीदी देत्ती सी ओहो ओस बेले ओस जमाने चे वर्कलेज उनिवस्टी कालिफोर्निया चे पाइलेट दा कोर्स करन गए सी गदरी बाब्यान दी गिरान मेल होया उत्थे कालिफोर्निया उन्नी साल दी हुमर चे फंसी हुई तो उन्ना ने अपानू देश लेके देता है ते अजदा देन खास तो अडेली के तुसी आजदेन एक जाद देश देवेच एक सरकारी नौकरी ते पॉइंट हो जा रहे हूं ता शहीदा नो भी सची सदा अजली ही आजदा देना पने डबल इसकली मानता होगी के आज शीद करतार सिंह सराबभा जीदा जड़ा है ओहो शीदी देवेच सब बाक्की एक तो अड़ी नोकरी नहींगी नाहीं आखरी है हुन तो अन्नो एक मौका में लगया सिस्टम चागे तुसी होर कंपीटिशन ये किताब पड़ो होर नंबर लो मैं बहुत वारी जदो नियुकती पतर देनाया ताम एन्नों कई बरी पता लगया कि कई है जो मुंडे कोडियां वीसी जिनन दी को साल च ती जी ती नोकरी है चौती चौती नोकरी है क्योंकि कम्पीटिशन दे एक्जाम दे दो नंबर आजान गे त बॉडर स्टेट है बड़े चैलेंज जसने ते नफरी जडी है ओ बदा ना बदा नहीं है क्योंकि दो हियार संदो हियार दे बिच भी असी हिर सी हज दो हियार चौभी हो गया अज भी तो नमीय पोस्ट ख्रेट करांगे तास यहर तो ज़ादा नमीय पोस्टां करेड़ कर एक नमी पुर्स बनाई जो देश देविच पहली पुर्स है अरविन जी SSF दिवजा करके फरवरी चसी उन्हों लॉंच कीता सी अज आठ मी नियाबाद साड़े कुले रुपोर्ट है कि आठ मी न्याच SSF करके सड़कांदे उत्ते 15 परसेंट मौतां कट गी हैं जी 15 परसेंट मौतांदे करके क्योंके वो सड़कां ते फिर देने होना कोले फास्टेट दा समाने नाल दिनाड़ो कोई लेजंदे हस्ताल चाके जा कुझे कोई गड़ी खराब हो जे ता हुनों परां कर दे ता कि प देखाल बेज आल जानमाल भी करें रोजगार भी देए और एक मेरी हूं भेंति है कि जदूमे अकोशित साधी होगी के तो आड़ेकर आदे नेरे तेडी घड़े अने तुरी अने पेके जाख देड़े जावरे नेरे नेड़े तेड़ी उना और देड़े लग पर जे कि अपना अपने अंदर अपना पशानों जिड़ा बंदा तवा डिकोड कम लेन आऊगा उगा उपला गुर्दवारा साब जा मंदर जाके होगा अरदा से करके होगा को चंगा राभवदा बंदा बैठा होगे पुरसी ते मेरा काम हो जी आज ते जे तुसी उन्हों टिड़क के मोड़ता के बबबा रोजी मुझ अक्यों ने तो तेरा कम नहीं हो साथा तो समझलो रभदी दुआ मोड़ती तुसी ते जे तुसी हो ता कम करता भी पहला पाणी पीवो चाह पीवो बबबा जी कोई गल निया दोकावज कटने मैं पूरे करा लेना ते तो जाके फिर गुर्दवर साब जाओगा प्रमातमा एस मुंडे ते परवार नुत अंदर उस्त रखी ते रही रूप सी जिडेडे साब नहींने मेंनू अज जडेडे मेरा काम कीता है तो दॉआमादी कोई कीमत के से करंण सीजनी होंदी और दुजी लेनी होंदी बग्क दुजी अंदरली फोर्स ना टोटदे तर जिंदी शुरू हो जांदी है सो अपने आप उसी अपने आप अपने आप अपने आप अपने आपनों प्रशानों आपनी एमियत बनाओ दफ्तर दे विच इमानदारीना काम करो और देशदी सिवा करो ताके यादकारन लोग को आपने लाग्के बड़ा जिमेन नश्यान दा आजड़ा क्रिमीनल दा चलता है इन्हों तुसी के चैलेंज मन के काम करने और पंजाब सरकार दे परवार देविच एक वरी फिर मैं तब अड़ा स्वागत करते हैं बहुत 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 बदा हैं बहुत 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 आणवाज सर्थ हुन मैं बहुत ही अदबनाल गुजारिश कर दियां मान्योग मुख महमान शिरी अर्विन केज रिवाल जी नू क्यों नवन्योग कॉंस्टेबल्स नू कुछ प्रेरना दाएक शब्द कैन सर्थ मंच पे मौजूद पंजाब के हर्मन प्यारे मुख्य मंत्री सर्दार भगवंतमान साब चीफ सेक्रेटरी साब, डी जी पी साब, यहां पे आएवे सभी आफिसर्स और आज जो युवा हमारी पुलिस फोर्स में जॉइन कर रहे हैं आप सब लोगों को मेरा नमशकार, सब को मेरा अपना नाम सत्स्रियकाल सबसे पहले मैं पंजाब सरकार को और भगवंतमान साब को शुक्रियादा करना चाहता हूं कि आज इतने अच्छे मौके पे मुझे यहां पे आमंत्रित किया और इस इवेंट में साज़्ा होने का मौका दिया युवाओं के चहरे पे छब खुशी देखते हैं तो अंदर से हमें भी खुशी होती है और मैं देख रहा हूं कि जिन जिन लोगों की आज पूलिस फोर्स में भरती हो रही है वो बहुत खुश हैं उनके अभी वेचार भी हम लोगोंने सुने आप सब लोगों को मैं दिल से बढ़ाईयां देना चाहता हूं, जनों ने जो लोग आज कुछ लोगों को अभी हमने नियुक्ति पत्र दिये, बाकी लोगों को इसके बाद नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे, तो जो जो लोग आज पंजाब फोर्स में भरती हो रहे हैं, आप सब लोगों को मैं दिल से बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूँ मुझे बताया गया कि आज अभी 1205 लोगों को नियुक्ति पत्र दिये जा रहे हैं इस राउंड में टोटल 1746 लोगों को दिये जाएंगे लेकिन बाकी लोगों को कुछ दिन के बाद दिये जाएंगे जहां चुनाव चल रहे हैं उनको कुछ दिन के बाद दिये जाएंगे अभी तक 8705, 8705 लोगों को ड्हाई साल में जब से हमारी सरकार बनी है तब से 8705 लोगों को पंजाब पुलिस में भरती दी जा चुकी है हमारी सरकार है पंजाब में इसलिए नहीं कह रहा लेकिन ये सच है कि पंजाब पुलिस देश की सबसे डिसिप्लेंड, सबसे स्ट्रिक्ट और सबसे सेलिबरेटेड पुलिस फोर्स है। और आप लोगों को खुश होना चाहिए, अपने आपको बधाई देना चाहिए कि आप लोग इतनी शांदार पुलिस फोर्स का हिस्सा बनने जा रहे हैं। आने वाले समय में आपको अपने कामों से, अपने चरित्र से, अपने कंडक्ट से, अपनी बॉडी लैंग्वेज से, अपने शब्दों से, जब समाज में आप जाएंगे, काम करेंगे, तो आप लोगों को पंजाब पुलिस का जो रुत्बा है और पंजाब पुलिस की जो इज्जत है दुनिया भर में देश भर में उसको और चार चांद लगाने हैं कभी भी ऐसा काम मत कर देना कि पंजाब पुलिस की साख को थोड़ी सी भी आच आए आप लोगों को अच्छे काम से, इमानदारी से काम करना है ताकि पंजाब पुलिस की साख और चार गुना बढ़े आपके जॉइन करने से मैंने अभी कुछ लोगों के वो भी सुने जो उन्होंने बयान दिये मुझे बेहत खुशी है कि जब से आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है ढ़ाई साल में 48,000 लोगों को सरकारी नौकरियां मिल चुकी है अलग-अलग महकमों में लेकिन किसी को भी एक नए पैसे की रिश्वत नहीं देनी पड़ी किसी को भी सिफारिश ने करनी पड़ी मेरे को याद है 2022 में जब हम चुनाव लड़े थे उसके जस्ट पहले एक स्कैम स्कैंडल हुआ था बड़ा शोर मचा था कि भलाने भलाने मंत्री के भलाने भलाने रिश्टेदार को सिफारिश से नौकरी मिल गई हमारी पूरी धाई साल के अंदर आप ये नहीं कह सकते कि भलाना भलाना आदमी है जो कि भलाने भलाने मंत्री का या अफसर का रिश्टेदार थे इस वज़े से उसको नौकरी मिल गई मैं ये नहीं कह रहा कि मंत्रियों के और उनके लोग अगर कोई काबिल है और इस process से निकल सकता है तो निकले लेकिन किसी को भी सिफारिश से और रिश्वत से एक भी आदमी को नौकरी नहीं मिलिया है इस बात का हम लोगों को फक्र है और यही एक सपना लेके हम लोग आये थे हमारे आने के पहले 2022 के पहले हम सुना करते थे कि बिना सिफारिश के और बिना रिश्वत के नौकरी मिलना इंपॉसिबल है और इसी वज़े से आम लड़के लड़कियां उनके पास कोई चारा नहीं रह जाता था अपनी अपने जमीने बेच बेच के लाको रुपई कटे करके आईलेट्स के पेपर दे दे के कभी कैनाडा जा रहा है कोई दर जा रहा है कोई दर जा रहा है और लोगों को देश छोड़ छोड़के जाना पड़ता था अब आपको देश छोड़के इसलिए देश छोड़के जाने की जरूरत नहीं है कि आपको अफसर नहीं मिल रहे हमारी जिम्मेदारी है आपने हमें इतना बड़ा मैंडेट दिया 117 मेंसे 92 सीट दे के हमें जिताया तो मैं जाहिर तोर पर मानता हूं कि आपकी उमीदें भी बहुत जादा है पंजाब के लोगों की उमीदें भी बहुत जादा है हम पूरी कोशिश 24 घंटे काम कर रही है हमारी सरकार उन उमीदों को पूरा करने की और धीरे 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 आप देख भी रहो कि किस तरह से चेंज आ रहा है 48,000 नौकरियां अभी तक दी और एक भी नौकरी बिना सिफारिश और उसके बिना दी गई है तो पंजाब में जितने भी गाउं है जितने भी पिंड है मैं नहीं समझता अब कोई पिंड ऐसा बचाओगा जिसमें एक लड़का या एक लड़की को नौकरी ना मिली हो और वो लड़का और वो लड़की उस पिंड के अंदर हमारा सबसे बड़ा एड़टाइसमेंट है कि पंजाब बदल रहा है पंजाब के अंदर अब नौकरियां मेरिट के अधार पे मिल रही है इस बात को आप लोग भी जब जाएंगे अपने अपने गाउं में आप लोग भी जब जाएंगे अपने अपने मोहले में आप भी चर्चा कीजेगा अपने परोसियों को बताईएगा अपने पिंड में सब को बताईएगा अपने रिष्टेदारों को दोस्तों को कि अब पंजाब बदल रहा है अगर कोई अच्छी चीज होती है समाज के अंदर तो उसका भी धिंडोरा पीटना चाहिए अगर कोई गलत काम होता तो हम सारे बता दे दें लेकिन कोई अच्छी चीज होती है उसका भी धिंडोरा पीटना चाहिए मुझे बेहत खुशी है जब हमने सरकार संबाले थी पंजाब में कानून विवस्था का बहुत बुरा हाल था बहुत जादा बुरा हाल था चारो तरफ गैंक्स्टर्स का बोल बाला था चारो तरफ कानून विवस्था की बहुत बुरी हालत थी और उस थिती में जब हमने नई नई सरकार संबाली थी हमारे सामने बहुत बड़ा चैलेंज था लेकिन उस चैलेंज को हमने स्विकार किया और हम अकेले नहीं कर सकते थे हमें पंजाब के तीन करोड लोगों का मदद मिली उनका सहयोग मिला और आज मुझे ये कहते हुए खुशी है इंडिया टुडे का अभी कुछ दिन पहले सर्वे आया था पूरे देश के सारे रज्यों की उन्होंने स्टडी की थी और उस स्टडी में उन्होंने ये सर्वे किया था कि कौन से रज्य की कानौन विवस्था सबसे अच्छी है पंजाब नंबर टू पे है पूरे देश के अंदर ये कोई छोटी बात नहीं है धाई साल के अंदर हमने पंजाब में कानौन विवस्था को आज इस थिती पे ले आए हैं कि पंजाब पूरे देश के अंदर नंबर टू है कानौन विवस्था के अंदर पहले इतनी फिरोतियों की कॉल आती थी, इतनी कानून वेस्था, चोरी, डकैती, लूट पाट, इतनी सारी घटने, मैं यह नहीं करता है, सब कुछ राम राज्जा आ गया, सब कुछ ठीक हो गया, अभी भी बहुत कुछ करने की जरूरत है, लेकिन अच्छी चीजी यह है कि ह हवा का रुख बदला है, पहले जो डिटिरोरेट होता जा रहा था, सब कुछ नीचे चलता जा रहा था, सब कुछ नीचे, कोई उमीद ही नहीं बची थी पंजाब के लोगों को, सब कुछ नीचे जा रहा था, अब हवा का रुख बदला है, अब चीजे सुधरने लगी है और जब हवा का रुख बदलता है चीजे सुधरने लगती है तो धीरे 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 बहुत अच्छी विवस्था भी आएगी दिल्ली में जब हमने सरकार संभाली थी तो दिल्ली में हमने शिक्षा के क्षितर में, स्वास्त के क्षितर में, बिजली के क्षितर में, पानी के क्षितर में, महिलाओं की बस्यात्रा फ्री कर दी इन पांच साफ क्षित्रों में इतना शानदार काम किया था कि उसकी आवाज पूरे देश के अंदर गूंजने लगी और वही आवाज पंजाब के अंदर आई और पंजाब के लोगों ने हमें मौका दिया पंजाब में हम कानून विवस्था का एक नया मौडल खड़ा करेंगे जिसकी आवाज पूरी दुनिया के अंदर गुंजेगी कि ऐसी कानून विवस्था भी हो सकती है किसी भी स्टेट की, किसी भी राज्य की, किसी भी सरकार की पहली जिम्मेदारी होती है अपने नागरेकों को सुरक्षा देना, अपने नागरेकों को सुरक्षित महसूस होने का एहसास देना यह सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है किसी भी स्टेट की यह अगर हम ना दे पाएं, दिल्ली के अंदर कानून विवस्था हमारे पास नहीं है दिल्ली एक हाफ स्टेट है, लेकिं पंजाब फुल स्टेट है, पंजाब के अंदर कानून विवस्था हमारे पास है तो हमें फक्र होगा अगर शिक्षा, स्वास, थे बजली, पानी के साथ-साथ हम पंजाब के अंदर एक ऐसा कानून विस्था का मॉडल लेके आएं जो कि जिसकी चर्चा पूरी देश भर में हो जैसा भी डी जी पी साब ने बताया हम पंजाब के लोगों को सुरक्षा देने के लिए और पंजाब के लोगों को सुरक्षित महसूस कराने के लिए की पैसे की कमीनी होने देंगे रिसॉसिस की कमीनी होने देंगे जैसा उन्होंने बताया मॉबिलिटी के क्षेतर में बेस्ट गाड़ियां आज पंजाब पुलिस को दी जा रही है उनको मैन पावर के खेतर में 8705 लोगों को तो रिक्रूट कर लिया गया दो ड़ाई साल में अभी 10,000 नई पोस्ट्स क्रियेट की जा रही है पंजाब पुलिस के अंदर ताकि पंजाब पुलिस मुस्तेदी के साथ काम कर सके बेस्ट टेकनॉलोजी पंजाब पुलिस को मुहिया कराई जा रही है क्योंकि आज जब क्राइम को बड़ी असानी से पकड़ा जा सकता है अगर टेकनॉलोजी का इस्तेमाल किया जा सके तो सबसे बड़ी सर्टिफिकेट इस बातका की पंजाब के अंदर कानून व्यस्ता सुधर रही है वो इस बात से पता चलता है की इंडस्ट्री 2022 के पहले पंजाब की इंडस्ट्री पंजाब छोड़ छोड़ के बाकी राज्यों में जा रही थी हमारी सरकार बनने के बाद से पंजाब बाकी देश के अंदर से इंडस्ट्री उठ उठके पंजाब के अंदर आ रही है पिछले दो स्थाई साल के अंदर तीन लाख करोड सारी साथ हजार करोड रुपए से ज़ादा का इंवेस्टमेंट पंजाब के अंदर शुरू हो गया है पंजाब के अंदर इंवेस्टमेंट शुरू हो गया है और तीन लाख से ज़ादा नौकरियां इन इंडस्ट्रीज के जरीए पंजाब के लोगों को दी जाएंगी तो सबसे पहली समस्या लाइंड ओर्डर प्राब्लम की होती थी और दूसरी हमारे सामने सबसे बड़ी चैलेंज है रोजगार पैदा करने का हमारे बच्चे जो पड़ लिक्के घर बैठी हैं उनको रोजगार मोहिया कराएं हम जादा से जादा रोजगार मोहिया कराएं तो एक तरफ प्राइविट सेक्टर के अंदर तीन लाग से जादा नौकरिया अब तैयार हो रही है 48,000 से जादा सरकारी नौकरिया दी जा चुकी है इसके लावा सरकार बहुत सारे और नीने काम कर रही है 800 से ज़ादा मोहला क्लिनिक बन चुके इन मोहला क्लिनिक के अंदर धेर सारी भरतियां हुई है door step delivery of services शुरू किया गया है उसके अंदर धेर सारी भरतियां हो रही है नीने स्कूल खोले जा रहे हैं उसके अंदर धेर सारी बर्तियां हो रही है तो जितने नए काम पंजाब सरकार कर रही है उसमें भी और बहुत सारी बर्तियां हो रही है ढ़ाई साल कम होते है इन्होंने 75 साल लिये थे पंजाब को बर्बाद करने के मैं उमीद करता हूं कि अगले ढ़ाई साल जो इस टर्म के हमें बचे हैं हम ऐसा काम करेंगे कि पंजाब क्या पूरी दुनिया के अंदर लोग देखेंगे कि 75 साल के खराब काम को किस तरह से उन्होंने 5 साल के अंदर काफी अच्छा कर दिया आज आपके बीच में मुझे आने का मौका मिला आप लोगों के विचार सुनने का मौका मिला मैं इसके लिए पंजाब सरकार का मान साब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं बहुत अच्छा लगा आप लोगों के बीच में आके और आप लोगों की खुशी देखके आपकी खुशी में सांजा होके. बहुत बहुत शुक्रिया. Thank you, sir. Thank you, sir. अब मैं वोट आफ थैंक्स लिए मान्योग होम सेक्रेटरी साहब नो मन्तृत कर दी हां. रिस्पेक्टिड श्री अर्विन के जिवाल जी, पहला ता मैं तौड़ा बहुत बहुत थानुआद करना चाहँँगा, कि तुसी अपने अड्मुले समेचो सानू टाइम दिता है, sir. तौड़े आनदेनाल अथे जड़े सक्सेस्फुल साड़े बच्चे ने, उननो बहुत होसला मिले आए, एन तौड़े इंस्पाइरिंग वर्ड्स, आइम शूर इनननो भी इंस्पाइर करनगे, कि अपनी ड्यूटी तंदेही देनाल निबान, बहुत ही सतकार्योग, मुखमंत्री जी, तो आड़ा भी बहुत बहुत तानवाद के तुसी अपने समेचों इस फंक्षन नो ग्रेस करन ली समा देता है सर। नाली मैं तानवाद करना चावांगा साड़े चीफ सेक्टरी साथ दा, स्पेशल प्रिंस्पल सेक्टरी तु सीम साथ दा, खास्त और ते श्री गौरव यादव जी, डीजीपी साथ ते उनना दी टीम आफ आफ आफिसर्स लेड बाई श्री राम सिंग जी, एडीजीपी, जिनना ने बहुत मेनत देनाल इस फंक्षन दी त्यारी कीती है, इनना सारे कैंडिडेट्स नो इते बुलाके एक अत्र कीता है, ताके असी इननना विचार भी सांजे कर सकिये, ते दो शब्द भी सांजे कर सकिये, बहुत बहुत तानवार, थैंकियो बहुत. उन में सारे ऑफसर सहवान अते महमाना नो गुजारिश कर दिया, किराश्ट्री तोंदे सन्मानली अपने स्थान ते खड़े हों दी किरपालता करन. जनगनमन अधिनायक जयरे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराथा, प्राविडा उठकल वंगा, बिंज हिमाचल लमुना घंबा, उठ्चल जलधितरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशिष मांगे, गाहे तव जयरे गाथा, जनगनमन अधिनायक जयरे भारत भाग्य विधाता, जयरे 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 झाल झाल